देश में फिर पक्टी कोरोना ने रफ्तार पिछले 24 घंटों में आए 18.39 केस दोस्तों देश में बीटे दिन कोरोना के मामले कम होते नजर आ रहे थे लेकिन अब एक बार फिर से इस जानलेवा कोरोना वाइरस की रफ्तार बेकाबू होती जा रही है साथ ही कोरोना का सबसे खतरनाख वेरियंट ओमिक्रोन भी तेजी के साथ अपने पैर पसार रहा है आलम ये है कि देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 2,82,000 नए केस सामने आए हैं जो कि कल की तुनला में 8.9 प्रतिशत अधिक है जबकि कोरोना से 441 लोगों की मोत भी हुई है वहीं देश में कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन के मामलों की कुल संख्या बढ़कर 8,961 हो गई है इसके साथ ही सरकार टीका करन और टेस्टिंग के आखडों पर भी जोर दे रही है केंदर सरकार ने कोरोना के इलाज से सम्मंदित अपनी गाइडलाइन्स में कुछ बदलाव किये है नई गाइडलाइन्स में डॉक्टर्स को सलहा दी गई है कि वो मरीज को स्टरोइट्स देने से बचे इससे ब्लैक फंगस जैसे दूसरे इंफेक्शन होने का खतरा बढ़ जाता है कुछ दिनों पहले ही नेशनल कोवेट टाक्स पोर्स के चीफ डॉक्टर वीके पॉल ने दूसरी लहर के इंब्लक्स के जरूरत से जादा स्थमाल को लेकर पच्टावा जाहिर किया था नई गाइडलाइन्स के रुसार अगर स्टरोइट बहुत जल्दी और जादा मातरा में या फिर कहें कि काफी लंबे समय तक दिये जाते हैं तो इससे मरीज को दूसरी गंभीर बिमारिया हो सकती है लेकिन दोस्तों सवाल ये उड़ता है कि आखिर ये स्टरोइट क्या होते हैं और अगर ये मरीज को लंबे समय तक दिये जाएं तो मरीज किस तरह की गंफीर बीमारी का शिकार हो सकता है। साथी सवाल ये भी उड़ता है कि इससे किस किस तरह की infection का आप शिकार हो सकते हैं। आपके इन तमाम सवालों का जवाब आज मैं आपको दूँगी इस वीडियो में लिहाजा बने रहीए वीडियों के लास्ट सक मेरे साथ क्या होते हैं स्ट्रोयड को इस्ट्रोयड देने से पचे डोक्टर्स दोस्तों इस प्रकार का कैमिकल होता है जो की हमारे ही शरीर के अंदर बनता है कैमिकल को सिंथेटिक रूप में भी तैयार किया जाता है जिसका इस्तमाल किसी विशेश बीमारी के इलाज के लिए किया जाता है इसके अलावे स्टरोइट को प्योग पुरुशों में होर्मोन्स बढ़ाने, प्रजनन्स चमता बढ़ाने, मेटबॉलिजम और इम्म्यूनिटी को दुरुस्त करने में भी किया जाता है मास्पेशियों और हड्डियों में मजबूती बढ़ाने के साथ साथ दर्द के इलाज में भी यह इस्तमाल किया जाता है एक्सपर्ट का मानना है कि स्टरोईट्स के जादा स्तमाल से हाट डेक, लिवर की समस्या, ट्यूमर, हड्डियों को नुकसान, शरीर का विकास रुखना, बांजपन, बाल का जढ़ना, लंबाई बढ़ना, अवशाथ जैसी आदी बिमारिया हो सकती है बावजुद इसके डोक्टर्स कई मामलों में स्टरोईट का इंजेक्शन देते हैं, जो की हानिकारक है दूसरी लहर में कोरोना मरीजों को स्टरोईट से हुई थी परेशानी दोस्तो, कोरोना की दूसरी लहर के बीच ब्लैक फंगस की बिमारी भी अस्तितू में आई थी जिससे लोग काफी डर गए थे, क्या आप जानते हैं कि ये क्यों हुआ था, अगर नहीं तो चलिये जानते है दरसल दोस्तों फारत में कोरोना की दूसरी लहर के दोरान मरीजों पर स्टरोइट्स का इस्तमाल किया गया था इसके हैवी डोस से बहुत से मरीजों को ब्लैक फॉंगस का इंफेक्शन हो गया था और कई लोगों ने अपनी जान भी गवाई थी इसके कारण कई मरीजों को high sugar level और heart संबंदी बिमारियों का भी सामना करना पड़ा था कुछ मामलों में तो मरीजों को हड्डियों में तेज दर्द चलने और उठने बैठने में लोटने में भी दिक्कत हो रही थी लेकिन अब इसको लेकर नई guidelines में फैसला लिया गया है कि मरीजों को asteroids देने से बचना है लेकिन इसी के बीच इसराइल में भी कोरोना की नियमों को लेकर कुछ बदला हुए हैं जिसके बारे में आपको जानना बहुत जरूरी है साथ ही आपको ये भी जानना जरूरी है कि कोरोना के बरते संक्रमन को लेकर किस हैरान कर देने वाले रिसर्च का खुलासा हुआ है बिनादेरिके चलिए जानते हैं इसराइल ने घटाया कोरोना का isolation period कोरोना के बरते संक्रमन के बीच आई हैरान करने वाले research दोस्तो हाली में इसराइल ने कोरोना संक्रमितों को लेकर अनिवारिय आइस्सोलेशन पीरियर को साथ दिन से घटा कर पांच दिन का कर दिया है ये फैसला आज लागू होगा इससे पहले अमेरिका और ब्रिटेन में आइस्सोलेशन पीरियर को घटा चुके हैं जबकि चीन अब अपने सिर पर लगे कोरोना के आरोपों का ठीक राग किसी और के सर पर फोड़ने की कोशिश कर रहा है आखिर ये माजरा क्या है अब चीन किस देश के ऊपर कोरोना के फैलने का आरोप लगा रहा है आपके तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी लेकिन उससे पहले जानते हैं दुनिया भर में कोरोना के बढ़ते संक्रमन के बीच एक हैरान करने वाले रिसर्च के बारे में दोस्तों Nature Medicine Journal में प्रकाशित हुई इस रिसर्च में वेज्यानिकों ने दावा किया है कि प्रेग्नेंसी के वक्त कोरोना से गंभीर समस्याए होने का खतरा बढ़ जाता है अगर प्रेग्नेंट महिला ने संक्रमन से बचने के लिए वैक्सीन नहीं ली तो यह उसके बच्चे के लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है ब्रिटेन की युनिवरसिटी ओफ एडिनब्रा के विज्यानिक का कहना है कि डिलिवरी डेट के 28 दिन पहले से प्रेग्नेंट महिला को सावधानी बरतना बहत जरूरी है उन्होंने इपने रिसर्च में पाया कि मा को कोरोना होने प को कबूल ना करके इसका दोश किसी और के सर पर डाल रहा है आखिर क्या है ये पूरा मसला चलिए जानते हैं चीन ने दिखाई कोरोना वाइरस पर एक और नई पैतरे वाजी चीन ने कनाड़ा के सर फोड़ा ओमिक्रोन फैलने का ठीक रहा दरसल दोस्तों कोरोना वाइरस कर बार जुट बोलकर पूरी दुनिया में वाइरस को फैलाने वाले चीन ने अपने देश में ओमिक्रोन फैलने का ठीक रा प्रस पर फोर दिया है। चीन के तरफ से कहा गया कि कनाड़ा से एक पैकेज के जरीए चीन में कोरोना वाइरस का ओमिक्रोन वेरियंट आया है। वहीं चीन में पिछले कई महीनों से लगतार एक के बाद एक शहरों में लोकडाउन लगाये जा रहे हैं। और अब जाकर शायद चीन को पता चल रहा होगा कि उसने कोरोना वाइरस पर जूट बोल कर दुनिया को खितना तंग किया है। कोरोना वाइरस की ओमिक्रोन वेरियंट ने चीन को काफी जादा परेशान कर रखा है। चीन के अंदर कई इलाकों में बारी बारी से लोकडाउन लगाया जा रहा है। खासकर चीन की जीरो कोविट पॉलसी ने लाखों लोगों को एक तरह से कैद में रहने के लिए मजबूर कर दिया है। वही राजधानी बीजिंग में भी कोरोना वाइरस के ओमिक्रोन वेरियंट के मिलने के बाद अब शीत कालीन ओलम्पिक पर भी खत्रे के बादल मंडरा रहे है। जिससे चीन काफी डर गया है। इस पिच चीन की तरफ से कहा गया है कि चीन में अमिक्रॉन वेरियंट कनाडा से आए किसी एक पैकिट से फहला होगा यानि चीन ने बीजिं के मिल रहे अमिक्रोन वेरेंट के लिए कनाडा को जिमेदार ठेहरा दिया है अधिकारियों को दिये गए निर्देश, चीन ने अपने डाक विभाग के करमचारियों को विदेशी डाक के सम्मंद में सक्त हिदायत देते हुए उनकी कड़ाई से निगरानी करने के लिए कहा है और विदेश से आने वाले हर पारसल को वाइरस मुक्त करने की चेतावनी दी है चीन करेगा अपने डाक करमचारियों को पूरी तरह से वैक्सिनेट चीन में होने वाले शीत कालिन ओलंपिक को लेकर क्या कहा एक्सपर्ट ने दोस्तों चीन की तरफ से कहा गया कि वो अपने डाक करमचारियों को पूरी तरह से वैक्सिनेट कर रहा है ताकि उसके डाक विभाग के करमचारी हर तरह के पारसल को लेकर सुरक्षित रहे बीजिंग में चार फरवरी से शीत कालिन ओलंपिक खेलों का आयोजन होना है और अब करीब दो हफ्तों का वक्त ही बचा हुआ है शीत कालिन ओलंपिक को लेकर जादतर एक्सपर्ट का यही कहना है कि चीन ने भले ही ओलंपिक खेलों को अपनी प्रतिष्ठा का सवाल बना लिया हो लेकिन चीन के लिए खेल को पूरी तरह से संपन करना काफी मुश्किल होगा चीन की सरकारी मेडिया सिसीटीवी की तरफ से एक बयान जारी करते में कहा गया विदेशों से खरीदारी करना कम से कम करें इसके साथ ही सिसीटीवी की तरफ से ये भी कहा गया कि विदेशों से आए पारसल को खोलते समय अत्यदिक सावधानी बरते मुपर मास्क और हातों में दस्तानी पहन कर ही विदेशी पारसल को खोले इसके साथ ही चीनी मीडिया कहती है विदेशों से आए पारसल को घर से बाहर खोलने की कोशिश करें चीन के स्वास्ते अधिकारी कहते हैं कि कनाड़ा से आए एक पैकेट को खोलने के बाद ही बिजिंग का शक्स कोरोना के ओमिक्रोन वेरियंट से संक्रमित हुआ है इस पारसल को अमेरिका और होंग कोंग होते हुए बिजिंग तक भेजा गया था इसके साथ ही चीन के अंदर सरकार की तरफ से विदेशी पारसल को कैसे खोलना है इसको लेकर भी तरीका बताया गया है और उसका वीडियो देश भर में फैलाया गया है चीन आज भी अड़ा अपने सबसे पुराने जूट पर बीजिंग में हुए लोकडाउन जैसे हालात दोस्तो शाजिसों को तलास्ता चीन कहता है जो चोर रहता है उसे ही चोरी करने की तरकीबे पता होती है और जो की चीन से कोरोना वाइरस दुनिया में फैला है तो लिहाजा चीन को अच्छे से पता होगा कि कोरोना वाइरस को किन किन तरीकों से फैलाया जा सकता है लिहाजा चीन के तरफ से शक्त निर्देश देते हुए कहा है कि कोल्ड चैन आयात जैसे विदेशियों से आने वाले मास और मचली के उत्पाद से कोरोना वाइरस बेजा जा सकता है लिहाजा इन पदार्तों को लेकर सतरक रहने की दरूरत है बहले डबलु एचो ने ओमिक्रोन वेरियंट को कमजोर कहा हो लेकिन चीन में ओमिक्रोन वेरियंट को लेकर काफि सकती बरती जा रही है और चीन अपने सबसे पुराने जूट पर आज भी अड़ा हुआ है कि कोरोना वाइरस चीन से नहीं बलकि दुनिया के दूसरे हिस्तों से चीन में आया है बीजिंग में लोकडाउन जैसे हालात बन चुके हैं एक रिपोर्ट के मुताबिक राजधानी बीजिंग में एक तरह से लोकडाउन ही लगा हुआ है और लोगों से अति आवश्यक होने पर ही घर से या फिर शहर से बहार निकलने की इजाज़त है वहीं बीजिंग में वही लोग एंट्री कर सकते हैं जिनके पास 24 घंटों के अंदर कोविड नेगिटिव सर्टेफिकेट हो आपको बता दे पिछले हपते बीजिंग के पडोशी शहर जोंगशान में एक कोविड मरीज मिला था जिसके बाद करीब 24 लाग की आबादी वाले इस शहर में हर एक शक्स को कोविड टेस्ट करवाया गया था और शहर के तमाम सेलून, जिम, सिनेमा होल समें तमाम सरकारी और प्राइवेट दफ्तरों को बंद कर दिया गया था वहीं शहर के प्रभावित हिस्तों से लोगों के बाहर निकलने पर भी पाबंदी रगाई गई है